हेलो एबरीबन मैसेट फनिश वाड़ेड और आज हम एपप्टोसिस के दोनों पाथवेश कवर करेंगे लास्ट लेक्चर में एपप्टोसिस के एग्जाम्पल्स और चरेक्टिरिस्ट्रिश्टिक फीचर्स और बाखी सारी डीटेल्स हमने डिसकस की ति आज हम दोनों या फिर निसफोल्डेट प्रोटीन की एक्युमिलेशन की वज़़से हो सकती ही पर उसमें से भी स्पेसिफिकली यह थी ओनली प्रोटीन इसको सेंस करेंगे और उसके बीच्ट्री ओनली प्रोटीन के एकजांपल से बीचिट बैड नोक्सा एंड प्यूमर ठीके यह अपर याद रहना जाहिए इतके उपर MC क्यों आता है एक दो बर बोलोगे तो याद रह जाएगा इतना कुछ टॉप नहीं है फिर देखो ये दो काम करेगा एक तो अगर आपको एपोप्टोसिस करा नहीं है तो आपको जो जीन्स है जो एपोप्टोटिक के लिए इसरा रहोगे यह प्रोएपोप्टोटिक जीन्स को याद कैसा राखोगे प्रोएप्यक मतलब प्याले तो इसमें अई कम न है और उसके और MCL1 ठीक है इस तरह से याद रखना pro-apoptotic genes और anti-apoptotic genes तो आपको one fusion नहीं होगा याद रखने में और इसके साथ यह bht only protein के तो examples याद रखने ही है इसके उपर खास MC क्यों आदा देख और pro-apoptotic genes increase होगे और anti-apoptotic genes से वो inhibit होगे तो इनकी वजह से क्या होगा mitochondria में जो cytochrome C present है ना वो leak out कर जाएगा और cytochrome C जैसे ही leak out होगा वो apoptosis activating factor के साथ combine करके apoptosome form कर देगो और यह apoptosome जो form होगा ना उसका काम क्या होगा यह protein है caspase enzyme उसको activate कर देगा caspase दो तरह के हैं एक initiator caspase और एक executioner caspase और जिसका main काम है protein का breakdown करना और endonucleus का activation करना तो यह apoptosis हो पाएगी cell death हो पाएगी ठीक है तो finally हमें कहाँ पर पहुचना है यह common pathway gaspase को activate करना है यह तब पहुचना है ठीक है देगो intrinsic pathway एक बार short में revise कर लो सबसे पहले cell injury होई वह apoptotic sensors ने sense की और उसमें भी especially only protein जिसके पाच एक्जामपल है बिव बिद बैट नौकसा और फिमा ठीक होने क्या दिया प्रो एपप्प्रोटिक genes को activate कर दिया और anti-apoptotic genes को inhibit कर दिया जिसकी वजह से cytokrome C जो mitochondria में present था वो लीक आउट कर गया और वो एपाफ वन के साथ combine कर गया एपाफ वन मतलब apoptosis activating factor जो दोनों वर्ण्स करके apoptosome form कर दिये और apoptosome ने finally caspase को activate कर दिये ठीक है यह था intrinsic pathway और intrinsic pathway को mitochondrial pathway भी बोलते है फिर दुसरी तरफ extrinsic pathway extrinsic pathway को fast ligand pathway भी बोलते है और death receptor pathway भी बोलते है यहाँ पर fast ligand वोड इसली यूज़ करते है क्योंकि यहाँ पर fast ligand और fast related होता है इसके related होता है self reactive lymphocyte अगर self reactive lymphocyte अगर self reactive lymphocyte अगर इसको suppression करना होगा इसको killing करना होगा वरना यह auto immunity cost करतेगा तो इसको cells कैसे करेंगे कि self reactive lymphocyte इसके उपर fast present है यह फिर tnf receptor present होगा यह फिर इसको cd 95 भी बोलते है ठीक है और देको suppressor T cell है न यह यह फिर T regulatory cell इसके लिए commonly use किया जाता है उसके surface पर fast ligand present है और fast और fast ligand bind कर जाएंगे तो fard का formation कर देंगे fard का full form है fast associated death domain ठीक है यह fast को tnf receptor बोलते है तो fast ligand को tnf बोलते है ठीक है tnf और tnf receptor bind कर जाएगे यह फिर fast और fast ligand bind कर जाएंगे जैसे आपको ठीक लगे ऐसा बोलते है ठीक है देगो fast associated death domain एक बर form हो गया तो वह भी जाके कैस्पेस को एक्टिवेट कर देगा देगो extrinsic पात्वे में ज्यादा confusion होने की बात नहीं है इसमें इतना ध्यान रपो कि self reactive lymphocyte है उसके surface पे fast present है जो की de-regulatory cells के surface पे fast ligand present है उसके साथ mind कर जाएगा और fast और fast ligand के mind करने के बाद fard का formation हो जाएगा फार्ड मतलब fast associated death domain ऐसे याद रबगो fast plus fast ligand is equal to five और यह fast है यह कहां पे present है self reactive lymphocyte पे और fast ligand है यह T regulatory cell पे present है ठीक है और यह भी जाके कैसपेस को activate कर देगा कैसपेस देखो कैसपेस अगई सारी ग्रूप की enzyme है उसको बहुत सारे होते है जो extrinsic pathway है ना वो कैसपेस नंबर eight और ten को activate करेगा और वहाई पर intrinsic pathway है वो कैसपेस नंबर nine को activate करेगा यह initiator कैसपेस में फिर executioner कैसपेस है वो तो दोनों में सेम ही है एक्शन तो दोनों में सेम ही लेगी three और six ठीक ही यह ध्यान रखना है यह Robins में दिया हुआ है तो ध्यान रखना एक्टिंसिक पात्वे है वो eight और ten कैसपेस को activate करेगा वहाई पर intrinsic एक पात्वे वह नाइन को एक्टिवेट करेगा फिर एक्जेक्यूशनल केस्पेस में दोनों 3 और 6 को एक्टिवेट करेगी और इसका काम है बेसिकली प्रोटीन का ब्रेक्डाउन करना और एक्टिवेशन दोड़ा बहुत कैस्पेस एंजाइम के बारे में भी जाना है इस ठीकेट सी मतलब कंपोज्ड ऑफ सिस्टीन इसमें में इस सिस्टीन प्रेजेंट है ठीकेस इस फिर एजस मतलब यह करती है तापर एसपी एसपार्टिक एसिट जहाब भी दिखेड़ा इसको इसके बाद यह क्लिव कर देगी ठीकित देगो यहापर यह पर यह प्रोट ऐसे करती है एक इसपेज ठीके तो यह इतना था एकपप्प्रसिस के बारे में जितना आपको जानना चाहिए था उतना मैंने लास्ट लेक्चर और आजके लेक्चर में पूरा कंप्लीट कर दिया है सबसे ज्यादे इसमें इंपोटेंट है सबसे पहले जो मैंने एक्जां और इंट्रिंशिक पाथवे बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है यह तीन चीज अगर आपने अच्छे से कर ली तो आपका अपोप्रोसिस आराम से कवर हो जाएगा ठीके देखो इसमें एक बार डिफ्रेंस देख लेते हैं नेक्रोसिस और अपप्रोसिस में देखो नेक्रो लोजीचल उसके इसमें पूरा टेशू इंवर्डन नहीं होता है इसमें या तो सेल और या फिल पूरा सैल इंवल्ड हूए यह तिस्यू लेवल पर यह संह्लिर नेवल गों पर जालती है ठीक देखो palsy की सॉंप कर दोर्ट उसको फॉलोड रहा था इंट्रार सें की आउट्लाइन डेमेज हो जा रहा थी क्योंकि प्रोटियोलेटिक एंजायन्स लाइजोजोंस में से डेमेज रिलीज हो रहते है जो सेल वाल पर डिस्ट्रोई दर दे रहे पर यहां पर ऐसा नहीं है यहां पर एपक्टोटिक बोटी सेपरेट होने के बात भी ऐसेल की आउट्लाइन है वह इंटेक्ट रहे ही है पिर क्रोमेट्रिन का नेकरोसिस में करयोडाइसी समय और यहां पर एपक्रोसिस में इसलिए यहां पर इंफ्लमेशन होता है और यापर इंफ्लमेशन Brzusra होता है न यह कई बार में कन्फ्यूस कर देता हो कि हम उसको लाइट माइक्रोसकोपी में देखेंगे तो वहां पर इंफ्लामेशन प्रेजन्ट होगा तो सीधा बोल चाकते हैं कि ना यह क्या बोलते हैं इंजरी हो गई पर यहाप पर एपक्षोसिस में इंफ्लामेशन न प्रेजन्ट होने की वज़े से अमारे लिए यह प्राइंड करना थोड़ा सा टॉफ हो जाथ ठीके तो दिस वाइन अबाट दे वीडियो ओप यू लाइक दिक नेक्स्ट वीडियो में वहार तरह की डिवर्सिबल सेल इंजरी जैसे की नेक्रोप्तोसिस प दिस वाइन नचित रहाओ टॉट हो जाता है जिस वाइन आए प्रेज़ग।